पिछले एपिसोड में आपने देखा कि श्रेया तुषार के घर में रह रही होती है और वहां पर तरुण श्रेया के बूढ़े काका का भेष बनाकर आ जाता है। वहीं दूसरी ओर अम्मा किलविक्ष के साथ मिलकर त्रिशा को बेवकूफ बनाती है और उसे नीलम के यहाँ किसी मकसद के लिए भेजती है। त्रिशा की वहां तरुण से मुलाकात होती है और दोनों में मीठी नोकझोंक होती है। अब देखिए आगे की कहानी। श्रेया नागिन रूप में आकर नीलम के ऊपर हमला करने ही वाली होती है कि तभी उसके सामने एक और बड़ी नागिन आ जाती है और अपनी पूंछ से श्रेया को दूर फेंक देती है। ऐसा करने की सोचना भी मत तुम। कौन हो तुम और मेरे काम में टांग क्यों अड़ा रही हो? जानना तो मुझे है कि आखिर तुम कौन हो और यहाँ क्यों आई हो। तुम ही हो ना वो जिसने उस दिन खाने में जहर मिलाया था और यहाँ पर चोरी भी की थी। <laughs> तो तू इतना कुछ जानती है मेरे बारे में। चल लगे हाथ आज तुझे भी खा ही जाती हूँ। खत्म तो मैं तुझे अब करूंगी पापिन। इस हंसते खेलते परिवार को नजर लगाना चाहती है तू, उससे पहले तुम्हें मुझसे निपटना होगा। और दोनों नागिनों में घमासान लड़ाई होती है और श्रेया उस नागिन को हरा नहीं पाती। श्रेया डर कर वहां से भागने लगती है। रुक नागिन रुक, कहाँ जा रही है? आज तो मैं तेरा सच पता लगाकर ही रहूंगी। और नागिन श्रेया के फन के ऊपर एक वार करती है जिससे श्रेया का सिर चकरा जाता है और वो खिड़की से नीचे गिर जाती है। नागिन भी श्रेया के पीछे जाती है, मगर श्रेया जल्दी से खड़ी होकर अपने कमरे में घुस जाती है और इंसान के रूप में आ जाती है। नागिन श्रेया को हर जगह ढूंढती है मगर उसे श्रेया नहीं मिलती। आखिर वो दुष्ट नागिन गई कहाँ? मुझे अब सतर्क रहना होगा। हो ना हो इस घर में जो भी गलत हो रहा है उसकी वजह यही नागिन है। आखिर वो नागिन थी कौन? मेरी कहानी में ये बिन बुलाया मेहमान कौन आ गया है? कहीं वो नीलम तो नहीं थी? मगर नीलम तो मेरे सामने ही सो रही थी। या ऐसा तो नहीं कि वो नीलम की कोई चाल हो? अब मुझे अपनी हर चाल सोच समझ कर चलनी होगी। नागिन चलकर एक कमरे में घुसती है और अपने असली रूप में आ जाती है। वह नागिन और कोई नहीं बल्कि नायशा ही थी। नायशा ने ही श्रेया से नीलम को बचाया था, मगर दोनों ही एक दूसरे की सच्चाई से अनजान थी। अगले दिन सब एक साथ बैठे होते हैं और तभी श्रेया भी अपने कमरे से बाहर आती है। श्रेया के सिर पर चोट लगी थी। अरे श्रेया, ये तुम्हें क्या हो गया?
अरे ये तो कल नागिन ने मुझ पर हमला किया था। अगर नीलम ही वो नागिन थी तो ये देखकर कहीं उसे मुझ पर शक ना हो जाए। ये ये तो मैं सुबह बिस्तर से नीचे गिर गई थी, शायद तभी लग गई होगी। ओहो, तुम अपना बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखती हो। इधर आओ मेरे पास, मैं दवा लगा देती हूँ। तुषार ये सब देखकर नायशा को प्यार से देखता है।
मैंने आज तक नायशा जितनी अच्छी और सरल स्वभाव की लड़की नहीं देखी। मैं कितना खुशकिस्मत हूँ जो नायशा मेरी दोस्त है।
अच्छा, मुझे आप लोगों को एक बात बतानी है। कल रात मैं जब पानी पीने उठी थी तब मैंने आंटी के कमरे में सांप देखे थे। ये तुम क्या कह रही हो? हाँ आंटी, और एक नहीं दो नागिनें थी वहां। ये सुनते ही नायशा डर जाती है। कहीं श्रेया ने मुझे तो वहां नहीं देख लिया था? <laughs> अब आएगा मजा। अब अगर इनमें से कोई भी वो नागिन हुई तो वो जरूर कुछ ना कुछ हरकत करेगी। ये क्या, दो नागिन कैसे? आखिर ये सब हो क्या रहा है? एक नागिन तो मैं समझ गई, ये जरूर वही होगी जो उस दिन रसोई घर में भी थी, मगर ये दूसरी नागिन कौन है? और नीलम, श्रेया और नायशा तीनों ही परेशान हो जाते हैं। तरुण भी श्रेया का नकली काका बनकर वहीं बैठा था।
अब आएगा मजा, इन तीनों बिल्लियों की लड़ाई को देखने का मुझे कब से इंतजार था। <laughs> अरे काका, आप क्यों हंस रहे हैं? वो आ, वो मैं आ, मैं तो ये सोच रहा था कि मेरी बिटिया रानी तो जंगली बिल्ली है, तो वो आखिर नागिन कौन आ गई?
काका की बात सुनकर सब हंसते हैं और श्रेया काका को घूरती है। त्रिशा आज भी बाहर खड़ी होकर सब देख रही थी। ये सब क्या बकवास चल रही है? मुझे जल्दी ही उसके बारे में सब जानना होगा। तभी त्रिशा के सिर के ऊपर कागराज उड़ने लगता है
मालिक, इसके मजे लेते हैं तो क्यों ना आज थोड़ी मस्ती मैं भी कर ही लूं।
और वो त्रिशा को चोंच मारने लग जाता है। तभी वहां तरुण आ जाता है और कागराज को डांट कर वहां से भगा देता है। तरुण देखता है कि कागराज की चोंच से त्रिशा के सर पर घाव हो गया है।
अरे तुम्हें तो चोट लगी है, इधर दिखाओ मुझे।
दूर रहो मुझसे, छुओ मत।
कितनी जिद्दी हो तुम, मगर मैं भी कम जिद्दी नहीं हूँ। आज तो मैं तुम्हारी एक नहीं सुनूंगा लड़की। मैं यहीं पास में रहता हूँ, चलो तुम मेरे घर चलो, मैं तुम्हारी चोट पर मलहम लगा दूंगा।
और तरुण त्रिशा का हाथ पकड़कर अपने करीब ले आता है और तरुण त्रिशा के साथ उसके कमरे पर चली जाती है।
नायशा, नायशा कहाँ हो तुम?
हाँ बाबा, क्या हुआ? इतना शोर क्यों मचा रखा है?
नायशा देखो, मैं तुम्हारे कपड़े लेकर आया हूँ।
नायशा ये देखकर हैरान हो जाती है। क्या मेरे लिए?
हाँ तुम्हारे लिए। और श्रेया कहाँ है? मैं उसके लिए भी एकदम मस्त सी ड्रेस लेकर आया हूँ।
ओह, मुझे लगा था कि तुम खास मेरे लिए ही लाए हो।
श्रेया अपने कमरे में ही है Tushar, and by the way thanks for your love. और नायशा वहां से चली जाती है।
<laughs> मैंने जानबूझकर श्रेया का नाम लिया था ताकि मैं देख सकूं कि तुम कब तक अपने मन की बात मन में ही दबाए रखोगी नायशा।
और तुषार श्रेया के कमरे में जाकर उसे ड्रेस देता है और श्रेया गुस्से से वो ड्रेस फेंक देती है। नहीं चाहिए मुझे कुछ भी।
क्या हुआ नायशा?
नायशा नहीं, मेरा नाम श्रेया है। आजकल तुम्हें सिर्फ नायशा ही याद रहती है। तीन दिन बाद तुम्हारी शादी है और तुमने अभी तक हमारे बारे में अपने माँ बाप से बात नहीं करी है।
चिंता मत करो श्रेया, मैं जल्द ही बात करूंगा।
और श्रेया तुषार के गले लग जाती है। आखिर यूं अचानक से ये सब क्या हो रहा है? मेरे हाथ से सब कुछ फिसल रहा है। पहले उस नीलम ने उस बहन जी नायशा को तुषार से शादी के लिए कहा और फिर मुझसे उस चाबी का गिर जाना, और अब अचानक से वो दूसरी नागिन ना जाने कहां से आ गई है। अब मुझे हर हाल में इस घर में बहू बनकर आना ही होगा।
श्रेया का बर्ताव दिन ब दिन बिगड़ता ही जा रहा है, मुझे कुछ करना ही होगा।
तरुण त्रिशा को बिठाता है और दवा लेकर आता है। ये सब आखिर हो क्या रहा है? अच्छे लोग अच्छे लोग मुझे बस अच्छे लोग ही क्यों मिल रहे हैं? मुझे बस अच्छे लोग ही क्यों मिल रहे हैं? मैं एक लुटेरी हूँ, दुष्ट पापिन। इन लोगों को तंग करना ही मेरा काम है। मुझे अच्छे लोगों से दूर रहना चाहिए। और त्रिशा अचानक से खड़ी होकर वहां से जाने लगती है कि तभी तरुण उसका हाथ थाम लेता है।
कहाँ जा रही हो? दवा तो लगवा लो पागल।
नहीं, मैं ठीक हूं एकदम। तरुण उसको खींचकर अपने पास लाता है और त्रिशा इतने जोर से तरुण पर गिरती है कि पलंग टूट जाता है और दोनों नीचे गिरते हैं। यह देख तरुण और त्रिशा खूब हंसते हैं। <laughs>
<laughs> देखो, नुकसान करा दिया ना तुमने मेरा।
कोई बात नहीं, मैं जाने से पहले इसे ठीक कर दूंगी।
अच्छा, तो तुम्हें ये भी आता है?
हाँ, कबीले में मुझसे अच्छी कुल्हाड़ी किसी को भी नहीं चलानी आती है।
<laughs> अच्छा, और क्या क्या आता है तुम्हें?
मुझे तीर चलाना, तलवार चलाना, भाले, चाकू और
और जुबान चलाना? तुम वो भी तो बहुत अच्छा करती हो लड़की।
आ, त्रिशा, त्रिशा नाम है मेरा।
हाँ, आहा, चलो इसी बहाने आखिर मुझे तुम्हारा नाम तो पता चला। भला हो उस कोए का।
तरुण, तुम भी ना। अच्छा, तुम यहाँ क्या करते हो तरुण?
तुम्हें बताऊंगा तो तुम मानोगी नहीं।
क्यों नहीं मानूंगी, बताओ मुझे।
बस ये मान लो कि मैं मरे हुए बाबा के आखिरी मकसद को पूरा करने की तलाश में इधर उधर भटक रहा हूँ।
क्या? मैं भी यहाँ मेरी अम्मा का मकसद पूरा करने आई हूँ, मगर वो जिंदा है।
हम दोनों तो इसमें भी समान हैं।
त्रिशा शर्माती है। मगर तरुण, अगर मकसद ही पूरा करना है तो भटको मत। पहले अपनी मंजिल के करीब जाओ, उसे जानो और फिर उसे हासिल कर लो।
हाँ त्रिशा, ऐसा ही होगा।
अरे देखो कितनी देर हो गई है, मुझे जाना होगा।
त्रिशा, तुम जानती हो, तुम मेरी पहली दोस्त बनी हो। मैं ज्यादा किसी से बात नहीं करता हूँ और ना ही मेरी कभी कोई लड़की दोस्त रही है।
ओ, वैसे मेरा भी कोई लड़का दोस्त नहीं बना, बस एक लंगड़ा छाजू है जिससे मेरी शादी होने वाली है।
क्या?
हाँ। <laughs> और तुम्हें शादी में जरूर आना है। <laughs>
बदमाश कहीं की, ऐसा भी कोई मजाक करता है क्या?
त्रिशा हंसते हुए वहां से भागने लगती है कि तभी उसकी नजर कमरे की दीवार पर टंगी एक तस्वीर पर पड़ती है। त्रिशा वो तस्वीर देखकर चौंक जाती है। तरुण, ये तस्वीर यहाँ पर कैसे?
क्यों, क्या हो गया त्रिशा?
तरुण, ये तस्वीर किसकी है?
यही है मेरे पिता, जिनकी मौत का बदला लेना ही मेरा इकलौता मकसद है त्रिशा। <laughs>
और तरुण रोने लग जाता है। तरुण, शायद मैं इन्हें जानती हूँ।
तुम मेरे पिताजी को जानती हो, पर कैसे?
ये बाबा तो वहां गुफा में। और त्रिशा आंख बंद करके किलविक्ष का चेहरा याद करती है। हाँ, मैं जानती हूँ तरुण, तुम्हारे बाबा मरे नहीं हैं, ये तो जिंदा है। ये सुनकर तरुण के होश उड़ जाते हैं।
ये तुम क्या कह रही हो त्रिशा?
अब देखिए आगे की कहानी में कैसे नायशा श्रेया से तुषार को बचाएगी और तरुण किलविक्ष का सच जानने के बाद अब क्या करेगा। ये जानने के लिए देखते रहिए हमारा Naagin season four only on Anim Stories. Thanks for watching.
कहानी जारी रहेगी।
कैसा लगा आपको हमारा आज का एपिसोड? हमें लाइक और कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। आगे के एपिसोड देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Anim Stories और हाँ, बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि आपको आने वाले सारे एपिसोड्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। New episodes only Anim Stories पर।